नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल PTV राजस्थान में। दोस्तों, मैं हूं प्रणय विजय और मैं आज आपको एक ऐसी सनसनीखेज घटना से रूबरू कराने जा रहा हूं जिसे देखकर, जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, अभी तक आपने किसी होटल के बेडरूम या चेंजिंग रूम में हिडन कैमरा लगाकर अश्लील एमएमएस बनाने की घटनाएं सुनी होगी, लेकिन जो घटना मैं आज आपको बताने वाला हूं, यह घटना आपको चौंका देगी, क्योंकि आपने कभी ऐसा सोचा नहीं होगा कि इस जगह भी कोई कैमरा लगा सकता है। माता बहनें यहां भी सुरक्षित नहीं हैं। यह भारतीय रेल है जो हमारे देश के स्वाभिमान का प्रतीक है, लेकिन कुछ दरिंदों के कुत्सित कार्यों ने इसे भी कलंकित कर दिया है। हालांकि मैं जो घटना आपको बता रहा हूं कुछ समय पहले की है, पर ऐसे हिडन कैमरों से माता बहनों को सावधान करने के लिए इस घटना का उदाहरण यहां दिया जाना जरूरी हो गया है। पिछले दिनों झांसी की जीआरपीएफ पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार इसलिए किया कि वह ट्रेन के टॉयलेट में अपना मोबाइल लगाकर उससे अश्लील एसएमएस बना रहा था। और सबसे गौर करने वाली बात तो यह है कि वह व्यक्ति रेलवे का ही कर्मचारी था। रेलवे के इस कर्मचारी पर आरोप था कि यह अपने मोबाइल का कैमरा चालू करके ट्रेन के शौचालय में छिपा देता था। जब महिलाएं वहां अब शौच के लिए आती थी तो वह उसमें रिकॉर्ड हो जाती थी और यह उनके अश्लील एमएमएस बनाकर सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करता था। यह घटना गोरखपुर लोकमान्य तिलक टर्मिनल एक्सप्रेस की है। एक 50 साल की महिला की सतर्कता ने इस पूरे मामले का खुलासा किया। ठाणे की मानपाड़ा की रहने वाली एक 50 साल की महिला ए वन कोच के टॉयलेट में गई। वहां उसकी नजर छिपाकर रखे गए मोबाइल पर पड़ी। उस समय आरोपी सलीम शेख टॉयलेट के बाहर ही खड़ा था। महिला की शिकायत के बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। ट्रेन के टॉयलेट में हुई यह घटना हमें सावधान करने के लिए काफी है। हम यहाँ माता बहनों को सावधान करने के लिए कुछ ऐसे उपाय बता रहे हैं जिससे वह हिडन कैमरा की पहचान कर सकती है। आप होटल के कमरे में हो या ट्रेन के टॉयलेट में या चेंजिंग रूम में, आप वहां घुसने के बाद हर कोने की बारीकी से जांच जरूर करें। सभी लाइट्स बंद करके ठीक से जांच पड़ताल करें कि कहीं कोई रेड या ग्रीन लाइट तो नहीं जल रही है। कमरे में यदि शीशा लगा है तो सतर्कतापूर्वक देखें कि उस पर कहीं कोई काला धब्बा तो नहीं है। काला धब्बा यदि एक एमएम का भी हो तो उसे चेक करें। शीशे में छिपा हुआ कैमरा लगाना आम है।
शीशे में कैमरा चेक करने के लिए उस पर एक उंगली रखें। यदि शीशे पर रखी उंगली और शीशे में दिख रही उंगली के बीच में कोई गैप रहता है तो समझ लें कि शीशा ठीक है, लेकिन यदि उंगली जुड़ी रहती है तो मामला संदिग्ध हो सकता है। कैमरा जैसा भी हो उसका लेंस हमेशा काला होता है, रोशनी पड़ने पर यह रिफ्लेक्ट जरूर करता है। आप जहां भी हो कमरे में मौजूद हर चीज को देखें, उसकी जांच कर लें। बेड, पंखे, टेबल लैंप, एलईडी लाइट, हर चीज को देखें। कहीं भी कोई छोटा सा काला धब्बा आपको नजर आए तो सावधानी से उसकी जांच कर लें। कमरे में यदि कोई आवाज आ रही है तो ध्यान लगाकर सुनें। हिडन कैमरे में कुछ सेंसिटिव मोशन होते हैं जो अपने आप ऑन हो जाते हैं और वो आवाज करते हैं। इस आवाज को ध्यान से सुनें और कैमरे को पहचानें। दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आपका अपना YouTube channel PTV Rajasthan bell icon दबाकर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं हूं आपका दोस्त प्रणय विजय और आप देख रहे हैं PTV राजस्थान।